हेलो मम्मीज़ ये एक्टिविटी भी बच्चों के लिए बहुत अच्छी है। आप ये देखिए, इस तरीके से मैंने मिष्टी को कलर दिया है। चाहे उसने सारे हाथों पे लगा लिया है क्योंकि उसे सेंसरी इश्यूज़ है और वो बहुत इंजॉय करती है। मैंने उसको लाइन लगा के दी है और वो अपनी फिंगर के साथ इसको ट्रेस कर रही है। एक आप ये भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, इस तरीके से बिंगो कलर्स आते हैं। इससे आप बच्चे को डॉट करना सिखा सकते हैं। आप पहले उसको बिंगो कलर से सिखाइए, डॉट डॉट, देन आप उसको कलर दे दीजिए, वो अपनी फिंगर से कलर करेगा। इसी बिंगो से मैंने मिष्टी को लाइंस करनी भी सिखाई हैं कि वो सीधी लाइन करे, लाइन लगा के भी दे दी, उस पर भी कर सकती है और डायरेक्टली भी। अब वो कलर के साथ लगी हुई है, चाहे वो कुछ भी कर रही है, लेकिन उसको सेंसरी इनपुट भी मिल रहा है, वो इंजॉय भी कर रही है। समटाइम्स वो अपने पूरे हैंड को ऐसे पूरा उस पर करती है पेपर पे कैप्चर, क्योंकि मैंने उसको सिखा रखा है कि हैंड्स पे लगाओ और अपना हैंड पुट करो। आप इस तरीके की एक्टिविटी से स्टार्टिंग से एक तो बच्चे को कलरिंग थोड़ी बहुत बता सकते हैं, कलर्स में उसका इंटरेस्ट बता सकते हैं, साथ में कंसेप्ट ऑफ कलर कि कौन सा कलर है, कि ये रेड कलर है और इस तरीके से लाइन पर जाओ, वो गलत करे सही करे कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप उसे करने दो, उसको सेंसरी इनपुट मिल रहा है और साथ में वो इंजॉय कर रहा है। और सबसे बड़ी बात है सिटिंग, बच्चे को सिटिंग मिल रही है, उसे मज़ा आ रहा है, वो बैठ रहा है, उसे एक तरह का एक सेंसरी इनपुट मिलता है, तो बच्चे बहुत ज़्यादा इंजॉय करते हैं इस चीज़ को। और अलग-अलग तरीके से मैंने उसको कलर करना भी सिखाया है। कुछ ऐसे कलर्स हैं जो बच्चों की प्री राइटिंग के लिए बहुत हेल्पफुल रहेंगे, वो मैं आपको शेयर करूँगी बहुत जल्द ही, कौन-कौन से कलर हैं और किस तरीके से आप उनको करा सकते हैं। और ये इसी स्टार्टिंग स्टार्टिंग ऐसे करने से बच्चों को एक तो ट्रेसिंग भी आ जाती है, कलर्स भी मिल जाते हैं, कलर कंसेप्ट पता लग जाता है। तो आप प्लीज़ इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। Thank you so much.